क्या आपको पता है नेचर में पाए जाने वाले इन खूबसूरत फूल और पत्तियों को इस्तेमाल करके भी हम बेहतरीन से स्टिकर्स तैयार कर सकते हैं?
नमस्कार दोस्तों, SUNSHINE ARTIFACTS में आपका स्वागत है। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशंस को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को दबाएँ।
बचपन में हम सभी की आदत होती है कि खूबसूरत से फूल पत्तियां या feathers को हम अपनी बुक्स में प्रिजर्व करके रख देते हैं, या फिर किसी ने अगर हमें कोई खूबसूरत सा फूल गिफ्ट किया हो तो उसे भी हम अपनी बुक्स में रख देते हैं। तो अगर आपके पास भी पार्चमेंट पेपर और सेलो टेप पड़ा हुआ है तो इन सूखी हुई फूल और पत्तियों को यूज़ करके आप भी ये खूबसूरत से स्टिकर्स बना लीजिए। इन्हें आप अपनी डायरी में, स्कूल नोटबुक में, मोबाइल कवर के ऊपर या फिर जर्नलिंग में इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको वीडियो कैसी लगी है मुझे कमेंट करके बताना और ऐसे ही अमेजिंग क्राफ्ट वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। क्या आपको आपके पार्टनर ने या लव इंटरेस्ट ने कभी कोई फ्लावर गिफ्ट किया है? इससे हमारे बड़े सारे इमोशंस जुड़े होते हैं। तो चलिए आज आपको मैं एक बेहतरीन तरीका बताती हूँ इन flowers को प्रिजर्व करके रखने का। तो सबसे पहले इस फ्लावर की हर एक पंखुड़ी को और हर एक पार्ट को अलग करके हम बुक के बीच में प्रेस करके छोड़ देंगे। जब ये ड्राई हो जाएगा तो ग्लू की मदद से इन पंखुड़ियों को और हर एक पार्ट को इस तरीके से अरेंज कर लेंगे। फिर एक पार्चमेंट पेपर लेकर उस पर टेप का एक लेयर चढ़ाना है, फिर फ्लावर को रखना है और ऊपर से टेप का एक और लेयर चढ़ा देना है और थोड़ा सा मार्जिन को छोड़कर इसे हम कट कर लेंगे। और लीजिए हमारा फ्लावर और इसके साथ जुड़ी हुई हमारी सारी मेमोरीज एक स्टिकर के रूप में प्रिजर्व हो गई हैं। आपको ये आइडिया कैसा लगा है मुझे कमेंट करके बताना और वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।
आज हम बनाने वाले हैं नेचर स्टिकर्स मिनी बुक। ये क्या होता है ये जानने के लिए तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो इसके लिए हमें सबसे पहले लेना है वैक्स पेपर या बटर पेपर। इसका एक जुगाड़ बताऊं, जो वॉल स्टिकर्स आते हैं ना, उनको निकालने के बाद जो बेकार कागज बच जाता है ना, उसी को यहाँ पर हम यूज कर लेंगे। अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग इस पर मार्किंग्स करने के बाद हम इसके ऊपर मोटा वाला टेप लगा देंगे। फिर जो नेचर में हमने कोई भी फॉलन Leaf, feather या कोई भी सीड इकट्ठा किया है और प्रिजर्व किया है, उसको हम इसके ऊपर चिपका देंगे। फिर उसके ऊपर से भी एक लेयर टेप का लगा देना है। फिर इन पेजेस को कट करके अलग-अलग कर लेंगे। और अब हम बुकलेट बनाने के लिए, इसका कवर बनाने के लिए एक प्लास्टिक की शीट लेंगे और उसके बीच में इसे रख कर पंच कर देंगे और पंच को छुपाने के लिए शाइनी टेप लगा देंगे। और लीजिए हमारे क्यूट से नेचर स्टिकर बुक बनकर तैयार है। वीडियो अच्छी लगी है तो सब्सक्राइब करना मत भूलना।